दोस्तो कब क्या हो जाए किसी को कुछ नहीं पता होता ऐसा ही कुछ हुआ है एक बच्चे के साथ जो पबची गेम खेल रहा था लेकिन हेड़फोन उतारती चलाने के बाद उसकी मौत हो गई पूरी न्यूस क्या है सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वादा हूँ तो चली दोस्तो वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके आप हमारे इस फैमली का हिस्सा बन जाए ताकि आपको मिल सके हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले दोस्ते ये खबर आ रही है मद्यपरदेश से जहाँ पर एक बारिव क्लास का जो बच्चा था जिसका नाम था फुरकान कुरेशी उनकी देथ हो गए पबजी मॉबायल को खेलते हुए कुछ बाते उनके बारे में जान लेते हैं कि देथ का कारान रहा और कैसे उनकी मौत हुई है सबसे पहले यहाँ पर बात करें तो उनके एक फैमली मंबर ने बताया कि जो वो थे फुरकान थे वो जो है हमेशा करीवन 6 गंटे और करीवन 18 गंटे तक वो जो है पबजी गेम जो है वो खेलते रहते थे गेम खेलते वक्त उनको चिलाना यह उनकी नॉर्मल आदत हो चुकी थी जिससे की डॉक्टर का यह भी कहना है कि बार बार ऐसे शाउट करने से उनका जो हॉर्मोन लेवल था वो जो था उसमें कुछ चेंजिस आये थे इसके बात आगे बात करें तो जो बॉई था जो लड़के था वो बहुत बार बैटल होती है पपजी मुबाल में जो बैटल होती है उनमें अब लगातार उनको हार रहे थे और इसके बाद जैसी इससे आप देख सकते हैं अंदाजा लगा सकते हैं इस बाद से कि मतलब बैटल हारने के बाद उनका रोना शुरू हो जाता था जब भी मुबाल में मतलब गेम में बैटल हारते था आप एक सोची कि ये बस एक फिक्शनल गेम है कोई ये रियल्टी से इ अगर उसमें हार है जित कोई मैटर नहीं करती लेकिन उसको कितना दिल पे ले लिया था कि उससे जो है अगर उसमें हार हो रही है तो बच्चे को यहां पर रोना आ रहा है फैमिली मेंबर ने ये भी बताया कि जैसी वो गिम खतम हुई और फुरकान हार गए तो वो तुरं ऑफ डॉक्टर की बात करें तो ॉक्त का यह कहना ई कि इनकी जो मौत का कारण रहा है वो है कटियेख अरयस्ट जो ic सिर्फ और सिर्फ इस वज़े से हुआ है कि इनका जो एडरनलीन हॉर्मोन ता शरीर में वह ज्यादा जो है मतलब निकलना शुरू गया ज्यादा जो है उसका लेवल जो ता शरीर में वह इंक्रीज हो गया आप सभी को पता होगा कि एडरनलीन हॉर्मोन जो होता है वह तो एर्ड हॉर्मों भी उसका एक रीजन हो सकता और ऐसा कुछ इनके साथ भी हुआ çूए कि इस वीड़ियो गेम की, इसी की जैसे उनके इड़ण लीन हॉर्मों में इंक्रीज हुआ जिससे उनको टाई कार्डिया जो की increase heart rate होता है वो हो गया ऐसा उन कार्डियोलोजिस डॉक्टर ने बताया जिरनों ने इनका इलाज किया था इलाज तो हो नहीं पाया उससे पहले इनकी death हो गई डॉक्टर ने ने मृत घोशित कर दिया family members की बात मानें की जो लड़के थे फुरुकान थे उनकी जो health थी वो बहुत ही ज्यादा अच्छी थी और वो swimmer थे उसके बावजुद आप देख सकते health अच्छी होने के बावजुद कितना mindset पर ये game बर्डन डालती है कितना दिमाग खराब करती है इसकी वज़से क्या क्या चीज़े आप कह सकते एक अच्छे खासी खेलती family जो है वो बरबाद हो गई यहाँ पर बात करें उसी time पर उनके घर में marriage भी होने वाली थी और ऐसा कुछ उनने देखने को मिल गया यहाँ पर बात करें जो world health organization है उन्होंने भी अपनी जो लिस्ट निकाली है बिमारियों क चालती है और बिमारिया फैलाने का normally hormones level increase करने का heart rate increase करने का ऐसा कार्य करती जिसकी मुझे से जो death भी है वो हो सकती है यहाँ पर अगर हम बात करें पहली बार ऐसा हुआ था कि जो WHO है उन्होंने gaming disorder को अपने इस लिस्ट में डाला था लेकिन अब तक जो इंडिया में और बा उससे बड़ी दिक्कत है उस game को खेलने वालो और उनके घर वालो की इसमें सरकार या किसी game developer का कोई भी भात नहीं होता नौर्मल सी बात है अब अगर आपी के सामने आपी parents है अगर आपी जो है आपी का बच्चा जो है उच्छा गंटे 8-8 गंटे game खेल रहा है बारवी का बच्चा है उसे कहां अपने जो है boards की तियारी करनी चाहिए बारवी का बच्चा है घर में काम कहाज है उसे वो देखना चाहिए या अपनी आगे future के बार में सोचना चाहिए उसको छोड़का वो 6-8 गंटे mobile चला पब जी गेम खेल रहा है आप उसको इतना नहीं समाल सकत घरवालों की भी गलते घरवालों ने उनको छूड़ दी वो इससे family को सबसे बड़ा नुकसान चिलना पड़ा कि उनको उन्होंने जिस बच्चे को तो प्यार से पाला उसकी death अपनी आखों के सामने उनने देखनी पड़ी है यहां पर अगर हम बात करें PUBG Mobile जो है उसे जो ह पॉप हेल्थ नोटिफिकेशन भी आपको शो करता है जो कि 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए होता है कि आप जो है आप जो है कोई भी मतव PUBG ना खेले अगर आपकी उम्र जो है 18 गंटे से कम है तो अब हम यहाँ पर जो है कुछ नहीं कर सकते सरकार ही अगर करना चाहे हो कर सकते हैं लेकिन फिर वह बात कि सरकार बैन करेगी लोग भड़क जाएंगे फिर लोगों को चिल्डाना लोग अपनी गलती नहीं समझते और सिर्फ सरकार और बाकी सारे लोगों पर ब्लेम डालते हैं कभी भी हम खुद यह नहीं सोचते कि जो भी देश में दिक्कते ह हैं वो सिर्फ लोगों के द्वारा दी गई हैं सरकार उसमें क्या कर सकती हैं आप जो हैं कूडा फैलाते हैं आप बेकार की चीज़े करते हैं आप किसी को गलत कहते हैं आप लडाईयां करते हैं आप रोड पर रोड रेस की केसिस आपने सुने होंगे जहां पर रोड पर ल यही आ रही थी नोटिफिकेशन यही नियूज निकल कर आ रही थी दोस्तों मैं भी आपको यही सला देना चाहूंगा कि अगर आप भी पपजी मुवाइल गेम खेलते हैं तो आप इस गेम को छोड़ दीजे या कोशिश करिए कि आप इसे लिमिट में के लिए एक घंटा दो अगली वीडियो में तो तक लिए धन्यवाद जय हिंद जय भारत